आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
तो देखो हमें बताया गया है Giri sold a machine for 46,000, ठीक है, with a discount of 16% on the labelled price. उसका लेबल्ड प्राइस था, उस पर कुछ डिस्काउंट मिला 16% का उसे, तो उसने 46,000 में वो बेच दी, छियालीस, सोलह परसेंट डिस्काउंट देके, and made a profit of 19.7%। और उसने जो उसका कॉस्ट प्राइस था उस पर 19.7% का प्रॉफिट भी कमा लिया 46,000 में बेचने के बावजूद। What would have been the profit percent if the machine was sold at 28% discount on the labelled price? अब देखो जो लेबल्ड प्राइस था उस पर अगर उसने 16% की जगह 28% डिस्काउंट दिया होता तो उसका प्रॉफिट परसेंट कितना होता, ये हमसे पूछा है। तो देखो हमें पता है कि लेबल्ड प्राइस था कुछ उसका, उस पर उसने 16% डिस्काउंट दिया, इसका मतलब हो गया 84 बाई 100। तो कितने में बेच दी, फिर ये सेलिंग प्राइस कितना आ गया, 46,000 आ गया। तो यहाँ से लेबल्ड प्राइस हमारे पास कितना आ जाएगा, देखो 4 से काट देते हैं, 4 टू जा एट वन टाइम और ये 25 टाइम्स, तो हमारे पास लेबल्ड प्राइस कितना आ गया, 46,000 मल्टीप्लाई बाय 25 और डिवाइड बाय 21 रुपीज, ये हमारा लेबल्ड प्राइस आ गया। और सेलिंग प्राइस कितना है, देखो 46,000 है। देखो हमसे बताया गया कि सोल्ड मशीन फॉर 46,000 and made a profit of 19.7%। अब देखो प्रॉफिट किस पे होता है, कॉस्ट प्राइस पे होता है। तो देखो कुछ कॉस्ट प्राइस रहा होगा मशीन का, उस पे उसने 19.7% का प्रॉफिट कमाया, तो 100 प्लस 19.7 तो 119.7 डिवाइड बाय 100, तब जाके उसने 46,000 में बेची है। भाई 46,000 में बेची है तो सीपी पे 19.7% प्रॉफिट मिला है उसे। तो देखो ये डेसिमल हटा देंगे, एक जीरो लगा दी हमने नीचे, तो यहाँ से हमारे पास सीपी कितना आ गया, सीपी इज इक्वल टू 46,000 मल्टीप्लाई बाय 1,000 और डिवाइड बाय ग्यारह सौ सत्तानवे रुपीज, ये हमारा सीपी आ गया। ठीक है, अब हमें ये कहा गया है कि if the machine was sold at 28% discount on the labelled price. अब देखो न्यू सेलिंग प्राइस की अगर हम बात करें, न्यू सेलिंग प्राइस क्या होगा, न्यू एसपी, न्यू एसपी की बात करें तो देखो N E W new selling price होगा। देखो लेबल्ड प्राइस पे 28% डिस्काउंट दे रहा है, तो लेबल्ड प्राइस कितना है, ये हमारे पास labelled price 46,000 multiply by 25 divide by 21। अब इस पे 28% डिस्काउंट का क्या मतलब होगा, 100 माइनस 28 मतलब कि 72 डिवाइड बाय 100। ये हमारे पास क्या आ गया, न्यू सेलिंग प्राइस आ गया। अब देखो इसे काट देते हैं, इसे 3 से काटेंगे ये 7 टाइम्स, इसे भी 3 से 3 टू ज़ा 6, 4 टाइम्स, तो 24 आ गया ऊपर। अब देखो हमने क्या किया, 25 वन जा 25 और 25 फोर जा 100, 4 से काट दिया, ये 6 टाइम चला गया। तो हमारे पास न्यू सेलिंग प्राइस कितना आ गया, 46 इंटू 6 टू सेवेंटी सिक्स, टू सेवन सिक्स और तीन जीरो, तीन जीरो लगा दी हमने, डिवाइड बाय देखो नीचे कितना है 7 है, तो डिवाइड बाय 7।
रुपीज। ये हमारा सेलिंग प्राइस आ गया। अब हमसे पूछा कि प्रॉफिट परसेंट कितना है, if the what would have been the profit percent. तो देखो प्रॉफिट क्या होता है, सबसे पहले तो हम प्रॉफिट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो प्रॉफिट क्या होता है, selling price minus cost price. Profit is equal to selling price minus cost price. तो सेलिंग प्राइस कितना है, देखो new selling price two seven six, two seven six triple zero divide by seven minus cost price की बात कर ले तो कॉस्ट प्राइस कितना आया था हमारा, इतना आया था, मतलब कि फोर सिक्स ट्रिपल जीरो और triple zero divide by one one nine seven, one one nine seven. अब क्या करेंगे हम वन वन नाइन सेवन और सेवन का एलसीएम ले लेंगे। तो एलसीएम हमारे पास कितना आ गया, one one nine seven, one one nine seven. तो सेवन से वन वन नाइन सेवन को डिवाइड करेंगे तो वन सेवेंटी वन टाइम जाएगा। टू सेवेंटी सिक्स को जब हम वन सेवेंटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना है, सैंतालीस हजार एक सौ छियानवे, सैंतालीस हजार एक सौ छियानवे और तीन जीरो, एक दो तीन जीरो लगा दी हमने। और यहाँ पर कितना आ गया, four six triple zero triple zero, profit आ रहा है हमारा। तो इसमें से हम ये माइनस कर देंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, ग्यारह लाख छियानवे हजार, ग्यारह लाख छियानवे हजार बचेगा, डिवाइड बाय ग्यारह सौ सत्तानवे रुपीज। ये हमारा क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। लेकिन हमें प्रॉफिट परसेंट चाहिए, तो प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, profit divide by CP multiply by hundred percent की बात करें तो। अब देखो प्रॉफिट कितना है हमारा, प्रॉफिट की अगर बात करें तो हमारे पास ग्यारह छियानवे हजार है, double one nine six triple zero और divide by one one nine seven. और अगर हम बात करें सीपी की तो ये कंप्लीट डिवाइड बाय सीपी। अब देखो सीपी कितना है, कॉस्ट प्राइस हमने पहले निकाल रखा है, कितना है, four six triple zero triple zero divide by ग्यारह सौ सत्तानवे, तो four six triple zero triple zero divide by ग्यारह सौ सत्तानवे मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो ग्यारह सौ सत्तानवे से हमने ग्यारह सौ सत्तानवे काट दिया, तीन जीरो से हमने तीन जीरो काट दी, या दो जीरो से हमने दो जीरो काट दी, तो हमारे पास कितना बचेगा, ऊपर तो कितना बचेगा, double one nine six, double one nine six, और नीचे हमारे पास कितना बचेगा, फोर सिक्सटी, फोर सिक्सटी बच गया परसेंट। अब देखो इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं, हम दो से काट देते हैं, टू टाइम थ्री टाइम और जीरो, इसे भी दो से काट देते हैं, तो फाइव टाइम्स नाइन टाइम्स और एट टाइम्स, फिर दोबारा दो से काट देते हैं, देखो one time one time five time, तो एक सौ पंद्रह, और इसे जब दो से काटेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, टू नाइन और नाइन, तो हमारे पास दो सौ निन्यानवे डिवाइड बाय एक सौ पंद्रह परसेंट आ गया। अगर हम इसे सिंप्लीफाई करें तो हमारे पास कितना आएगा, टू पॉइंट सिक्स परसेंट। यही क्या होगा हमारा आंसर होगा। तो देखो टू पॉइंट सिक्स परसेंट जो है हमें ऑप्शन वन में गिवन है, तो option one is the correct answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।